जय माता दी प्रिय भक्ष जनू आप सभी का हर्दिक स्वागत है मेरे चैनल एनेच क्रियेशन्स में मा शक्ती के नव दुर्गा स्वरूपों में छटा रूप मा कात्याईनी को कहा गया है मा कात्याईनी का जन्व कात्याईन रिशी के घर हुआ था इसलिए इने कात्याईनी कहा जाता है मा कात्याईनी ने देवताओं को महिशा सुर सहित अन्य दुष्ट असुरों से मुक्ती दिलाई थी सदैव शेर पर सवार रहने वाली मा का त्याइनी का रूप अद्वुप है देवी का त्याइनी की चार भुजाएं हैं जिनमें एक हाथ अभय मुद्रा में रहता है और अन्या हाथ वर मुद्रा में रहता है इनके बाकी भुजाओं में अस्त्रशस्त्र और कमल का पुश्प है इनका वाहन सिंग है ये ब्रजमंडल की अधिस्ठात्री देवी हैं गोपियों ने श्री कृष्ण की प्राप्ति के लिए इनकी पूजा की थी विवा संबंदी मामलों के लिए इनकी पूजा अचूख होती है योग्य और मन चाहपती इनकी कृपा से प्राप्त होता है जोतिश में ब्रहस्पती का संबंद इनसे माना जाता है तंत्र साधना में देवी का संबंद आग्या चक्र से होता है मा का त्याइनी की पूजा गोदली बेला में विशेश फलदाई मानी जाती है सुरियास्त के आसपास का ये समय पूजा करने के लिए काफी अच्छा माना जाता है सबसे पहले मा की पूजा के लिए सबसे पहले सनान कर लाल या पीले रंग के वस्तर पहने मा लाल अत्वा पीले परिदान धारन करती है इसलिए आप भी पूजा के समय लाल अत्वा पीले रंग के वस्त्र पहने सबसे पहले घर में स्थापित मूर्ती को गंगा जल से छिड़काव कर शुद्धी करन करें और फिर मा की प्रतिमा के आगे दीपक रखें अब हाथ में फूल लेकर मा को प्रणाम कर उनका ध्यान करें इसके बाद उन्हें पीले फूल, कच्चे हल्दी की गांट और शेहद अर्पित करें दूप दीपक से मा की आरती उतारें मा को पीले फूल और पीला नैवेद्धी अर्पित करें इनको शहद अर्पित करना विशेश कर शुब माना जाता है मा को शहद बेहत प्रिय है मा को सुगंधित पुष्प अर्पित करने से शीग्र विवा के योग बनते हैं साथ ही प्रेम संबंधी बाधाएं भी दूर होती है इसके बाद मा के समक्ष उनकी मंत्रों का जाप करें मा का मंत्र ओम देवी कातियायने नमहा मा की स्थुती चंद्रहा सोज्वलकरा शारदुल वरवाहना देवी दानवा घाते नी ये मा के मंत्र और स्थुती है मा के मंत्र और स्थुति का जाफ करने से आपको बहुत एक सुखी प्राप्ति होती है वहीं आध्यात में अनुभव में मिलते है मा कात्याईनी की अरादना बिजनेस ग्रोथ और नौकरी में भी तरक्की दिलाती है अब हम आपको बताते हैं शीगर विवा के लिए कैसे करें मा कात्याईनी की पूजा गौधली वेला में पीले वस्तर धारन करें मा के समक्ष दीपक जलाएं और उन्हें पीले फूल अर्पित करें इसके बाद तीन काट हल्दी कीवी चड़ाएं मा कात्याईनी के मंत्रों का जाप करें मंत्र कुछ इस प्रकार होगा कात्या याईनी महा माये महा योगिन्य धीश्वरी नंद गोप सुतम देवी पतिमे कुरुते नमा इस मंत्र के जाप से आपके शीगर ही विवा के योग बनेंगे हल्दी की जो गांटें आपने चड़ाई हैं उनको अपने पास सुरक्षित रख लें और मा कात्याईनी को शहद अर्पित करना ना भूलें अगर ये शहद चांदी के या मिट्टी के पात्र में अर्पित किया जाए तो ज़्यादा उत्तम होगा इससे आपका प्रभाव बढ़ेगा और आकरशन शंता में व्रिद्धी होगी मा की पूजा विश्वास पूर्वक कीजिए इनकी पूजा करने से आपको मनुआंचित फल की प्राप्ति होगी और आपके शीगरी विवा के योग बनेंगे अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट जरूर करें साथ ही कमेंट में हर हर महादेव और जैमादादी जरूर लिखें